नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। हम के संरक्षक और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi ने अब खुद को नीतीश कुमार से अलग कर लिया है। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मुलाकात के बाद jitan ram manjhi ने अपना समर्थन गठबंधन से वापस ले लिया है। जहां सबसे पहले jitan ram manjhi के बेटे संतोष मांझी ने bihar सरकार के मंत्री पद से इस्तीफा देकर ये बयान दिया कि नीतीश कुमार लगातार उनकी पार्टी पर इस बात का दबाव बना रहे थे कि ham party का विलय जदयू में हो जाए, जो बात jitan ram manjhi और उनके बेटे संतोष मांझी को नागवार गुजरी। और अब हम bihar की महागठबंधन सरकार से अलग हो चुकी है और संतोष मांझी ने एक नया राग bihar की सियासत में छेड़ दिया है। ये राग तीसरे मोर्चे का है, जहां नीतीश तेजस्वी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। संतोष मांझी को लेकर अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिरकार किसके इशारे पर संतोष मांझी इस तरह की राग छेड़ रहे हैं, इस तरह के कदम उठा रहे हैं। jitan ram manjhi दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं, जहां दो से तीन दिनों का उनका दिल्ली में ठहराव होगा। किनसे और कब उनकी मुलाकात होगी, इस बात पर उन्होंने चुप्पी साध ली। खेल bihar की सियासत में बड़ा होता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेक्युलर की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बाद नीतीश सरकार के पूर्व मंत्री संतोष सुमन ने बड़ा बयान दिया है। संतोष सुमन पूर्व सीएम jitan ram manjhi के बेटे और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। उन्होंने कहा है कि ham party के पास थर्ड फ्रंट का विकल्प खुला है। अगर किसी दल के से सम्मानजनक बात नहीं बनती है तो थर्ड फ्रंट पर विचार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सोमवार शाम को jitan ram manjhi साथ में दिल्ली चले गए। कहा जा रहा है कि jitan ram manjhi के स्वास्थ्य को लेकर भी दिल्ली का दौरा निर्धारित किया गया है। संतोष मांझी ने कहा कि तीन से चार दिनों में पूरी तरह फैसला ले लिया जाएगा कि उनकी पार्टी का स्टैंड भविष्य के लिए क्या होगा। हम प्रमुख bihar के राज्यपाल से भी मुलाकात कर चुके हैं, इसके लिए उन्होंने समय भी लिया। राज्यपाल से काफी देर तक मुलाकात करने के बाद नीतीश सरकार से अपना समर्थन वापसी का पत्र jitan ram manjhi ने bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को सौंप दिया है। कार्यकारिणी की बैठक के बाद संवाददाताओं को संबोधित करते हुए संतोष सुमन ने कहा था कि पार्टी को आगे बढ़ाने और संगठन के विस्तार के लिए जो भी आवश्यक होगा वो काम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पार्टी के संरक्षक jitan ram manjhi के साथ वो दिल्ली जा रहे हैं, लेकिन दिल्ली दौरे का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ तय हो गया है। उन्होंने इशारा किया कि एनडीए के साथ जाने का फैसला अभी नहीं लिया गया है, अगले तीन से चार दिनों में ये तय हो जाएगा कि क्या करना है। आगे कहा कि jitan ram manjhi के स्वास्थ्य को लेकर भी दिल्ली जाने का प्रोग्राम बना।
वहां भाजपा के नेताओं से भी बात होगी, लेकिन हमारे विकल्प खुले हैं और हम सभी विकल्पों पर विचार कर रहे हैं। अगर एनडीए की ओर से बुलावा आया तो जाकर उनके नेताओं से भी बात करेंगे, लेकिन हम थर्ड फ्रंट की भी बात करेंगे। संतोष सुमन ने कहा कि देश में कई लाइक माइंडेड पार्टियां हैं जिनसे अक्सर बात होती है, कई सारे उनके एनजीओ भी हैं जिनसे बात करनी है। इसके अलावा कई सारे सामाजिक कार्यकर्ता हैं जो हमारी विचारधारा को सपोर्ट करते हैं, उन सबसे बात होगी और तीन से चार दिनों के अंदर हम लोग इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि आगे क्या करना है। जीतन राम मांझी के बेटे संतोष मांझी ने यह साफ कहा कि दिल्ली कई कारणों से जाना हो रहा है। हालांकि अगर बीजेपी से बुलावा आता है तो बीजेपी के नेताओं से मुलाकात जरूर करेंगे, लेकिन तीन से चार दिनों का समय लेकर ही इस बात की स्पष्टता की जाएगी कि ham party का स्टैंड फ्यूचर के लिए क्या होता है, ham party का रुख किस तरफ होता है, किस दल के तरफ हम का झुकाव होता है। हालांकि ये स्पष्टता दिल्ली दौरे के बाद ही सामने आ पाएगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।